हेलो एवरिवान आरती किचन इस्टीडियो में आप सबका स्वागत है तो आज हम व्रत वाली नमकिन पीनट बनाएंगे जैसे हल्दी राम वाली हम नमकिन खाते हैं ना उसी तरीके से हम ये व्रत वाली बनाएंगे तो देखिए तो सुन रहें ना आवाज पिलकूर इसी तरीके से करारी वाली चटपटी हम नमकिन बनाएंगे और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और व्रत में तो ऐसा मिल जाए तो मजा ही आजाए तो चलिए श्टार्ट करते हैं यहां हमने फली दाने ले लिए हैं फली दाने के न हमने छिलके उतारें नहीं इसे भिगोया है नहीं इसे हमने भूना है इसी तरीके से बनाएंगे हम तो हमने यहां पर एक बाउल ले लिया है अब इसमें हम सिंगाड़े का आटा ले लेंगे दो चमच करीब मैंने यहां सिंगाड़ा आटा ले लिया है और राजगिरे का आ तो रत का ही सामान उप्योग करेंगे तो हमने यहां राजगीरे काटा और सिंगाडे काटा बराबर-बराबर मातरा में ले लिया है अब इसे हम मसाले मिलाएंगे इसमें यहां हमने थोड़ा सा पुना हुआ जीरा पाउडर डाल दिया है उसके बाद इसमें काली मिर्च डालेंगे इसमें संध्या नमक अपने टेस्ट के हिससाब से कर सकते हैं ज्यदा ही आपको चटपटे पसंद है तो थोड़ा जादा जादा डाल दीजिए मसाला अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसका पेश्ट तयार कर लेंगे इसका पेश्ट हमें एकदम पतला नहीं करना है हमारे फली दाने इसमें लिपट जाए इस तरीके से इसका पेश्ट बनाना है हमें और हाँ आपसे एक रिक्वेश्ट है कि आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिये यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो हमने इसमें ना हल्दी ना लाल मिर्श डाला है क्योंकि ये वरतवाले हैं तो इसमें ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं इसी तरीके से बनाया जाता है और टेश्ट में कोई कमी नहीं रहेगी इसमें आप बिलकुर बहुत सौक से खाएंगे और बार बार इसे बनाएंगे और यकिन मानिये इसे वरतवाले ही नहीं सभी मांग मांग के खाएंगे और आपको हर बार बनाने की फर्माईश करेंगे तो चलिए ये हमारा पेष्ट बन के तयार हो चुका है बस इसी तरीके से रहना चीए अब इसमें हम फल्ले दाने डाल देंगे और इसे अच्छे से हमें मिला लेना है इसे कोट कर लेना है इसमें अच्छे से तो ये देखिए इसमें फल्ली दाने में पेष्ट अच्छे से लिपट चुका है तो अब ये हमारा तयार हो चुका है इसे हम तुरंत ही तलेंगे इसे रेश्ट करने की कोई जरूत नहीं है तो अब यहां हमने कढ़ाई में ओईल डाल दिया है ओईल हमें फली का ही डालना है प्रत में फली तेल ही चलता है या आप घीका उप्योग कर सकते हैं तो हमें इसे एक एक दाने अलग लग करके इसी तरीके से डालना है सुरू में हम थोड़े ही डालेंगे इसे चिपकने का भी डर रहता है तो हम एक एक करके ही इसे डालेंगे तो हमने यहां यह इस तरीके से डाल दिया है और इसे हम धीरे धीरे पल्टा लेंगे ये निकल जाते हैं आसानी से तूरंत चम्मच ना चलाएं इसमें थोड़ा सा हुने दे हलका सा और ज्यादा एकदम हाई फ्लेम पे गैस नहीं रखना है हमें उसलिगें धुर्एं मीडियम ही फ्लेम पे रखें ताकि हमारे अच्छे से फल्ली दाने भी अंदर से करारी हो जाये और यह करारे हो तो बस इसतरीके से हमें सेख लेना है अच्छे से इसे हम उलट उलट कर लेंगे जब तक कि इसका कलर एकदम डार्क ब्राउन ना हो जाए तो देखिए अब इसका कलर भी चेंज हो चुका है ब्राउन कलर के हो चुके हैं अब हम इसे निकाल लेंगे और बाकी के भी हम इसी तरीके से डाल के निकाल लेंगे तो हैना बहुत ही करारे क्रिस्पी से और बहुत खाने में भी टेश्टी बनते हैं ये तो इसी तरीके से वुरत में बनाईए आप सभी को ये बहुत पसंद आएगा तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रहे है तो प्लीज एक लाइक करिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई